हेलो दोस्तों, Desi Tv Bharat पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। कहते हैं कि दिल्ली का रास्ता उत्तर प्रदेश से होकर जाता है। सारी पार्टियों की नजर इस समय उत्तर प्रदेश पर टिकी हुई है, चाहे वो एनडीए हो या फिर INDIA गठबंधन। वैसे INDIA गठबंधन के बारे में बड़ी खबर यह है कि INDIA गठबंधन की जो बैठक थी दो दिनों की, वो खत्म हो चुकी है। हालांकि जो मकसद था वो पूरा नहीं हो पाया। मकसद था कि INDIA गठबंधन का नेता चुन लिया जाएगा, संयोजक चुन लिया जाएगा, लेकिन वो नहीं हो पाया। इसके अलावा एक और उद्देश्य था कि INDIA गठबंधन का लोगो जारी कर दिया जाएगा, वो भी इसमें नहीं पूरा हो पाया। और INDIA गठबंधन के लिए सबसे बड़ी चुनौती अभी यह है कि सीट शेयरिंग का फॉर्मूला क्या होगा, कैसे सीटों का बंटवारा होगा, इस पर भी अभी मंथन किया जा रहा है। वैसे INDIA गठबंधन के तमाम नेता मुंबई में इकट्ठा हुए, तस्वीरें भी आप देख सकते हैं यहां पर। कई सारे नेता, मायावती जी, ओवैसी को छोड़कर सारे नेता इसमें शामिल हुए। और मायावती जी अकेले चुनाव लड़ेंगी, ओवैसी भी इसमें शामिल नहीं है। हो सकता है वो मायावती जी के साथ उत्तर प्रदेश में आने वाले दिनों में गठबंधन करें। तो INDIA गठबंधन की तरफ से यह कहा गया है कि एक सीट पर एक उम्मीदवार उतारा जाएगा। मान लीजिए कि लखनऊ की सीट है तो लखनऊ में सिर्फ एक उम्मीदवार होगा कांग्रेस, समाजवादी पार्टी, आरएलडी की तरफ से, और फिर बीजेपी का उम्मीदवार होगा, बसपा का उम्मीदवार होगा। तो कुल मिलाकर यह तो तय कर लिया है INDIA गठबंधन ने कि एक सीट एक उम्मीदवार उतारा जाएगा। अब बड़ी खबर यह आ रही है कि पटना, बेंगलुरु, मुंबई के बाद INDIA गठबंधन की चौथी बैठक अब दिल्ली में, देश की राजधानी दिल्ली में होने जा रही है। और दोस्तों, मैंने कहा ना कि दिल्ली का रास्ता उत्तर प्रदेश से होकर जाता है, आपको उत्तर प्रदेश तो फतेह करना ही पड़ेगा। अब बड़ा सवाल यहां पर यह है कि उत्तर प्रदेश की सबसे कद्दावर पार्टी कौन है, सबसे कद्दावर नेता कौन है। जाहिर तौर पर उत्तर प्रदेश में अभी तीन प्रमुख पार्टियां हैं, बहुजन समाज पार्टी, समाजवादी पार्टी, राष्ट्रीय लोक दल यानी आरएलडी, jayant chaudhary साहब इसके सुप्रीमो हैं। अब इन तीनों पार्टियों की राजनीतिक हैसियत के बारे में बात करूं तो 2019 के लोकसभा चुनाव में बहुजन समाज पार्टी को 10 सीटें मिली थी, समाजवादी पार्टी को 5 सीटें मिली थी और आरएलडी ने अपना खाता भी नहीं खोला था, यानी इनको शून्य सीटें मिली थी। वैसे आरएलडी के सुप्रीमो jayant chaudhary साहब akhilesh yadav के सपोर्ट से इस समय राज्यसभा के सांसद हैं।
और दोस्तों, akhilesh yadav jayant chaudhary की दोस्ती जग जाहिर है, दोनों अक्सर साथ साथ नजर आते हैं। एक और चेहरा उत्तर प्रदेश में है जो akhilesh yadav और jayant chaudhary के साथ साथ नजर आ रहा है। 2022 के विधानसभा चुनाव से ही वो इनके साथ नजर आ रहा है और वो चेहरा है आजाद समाज पार्टी के अध्यक्ष chandrashekharazad ravan का। chandrashekharazad ravan, जिन्होंने विधानसभा का चुनाव लड़ा, योगी के खिलाफ उत्तर प्रदेश से चुनाव लड़ा, निकाय चुनाव लड़ा, लेकिन वो सफलता अभी तक हासिल नहीं हुई जिसकी वो उम्मीद कर रहे हैं। लेकिन chandrashekharazad ravan को अब अखिलेश और जयंत का साथ मिल गया। आपको यह भी याद होगा कि 21 जुलाई को दिल्ली के जंतर मंतर पर जब धरना प्रदर्शन किया गया था तो jayant chaudhary और chandrashekar azad वहां पर नजर आए थे। हालांकि akhilesh yadav को बुलाया गया था, वो नजर नहीं आए थे। और वैसे आपको बताऊं तो बीएसपी सुप्रीमो इस समय अकेले चुनाव लड़ने का ऐलान कर चुकी हैं। वो किसी के साथ गठबंधन नहीं करेंगी, ना INDIA के साथ और ना ही एनडीए के साथ। तो ऐसे में तो ऐसे में chandrashekharazad ravan के लिए INDIA गठबंधन में एंट्री आसान हो गई है। आसान इसलिए भी हो गई है क्योंकि उनके खास दो दोस्त, उनके राजनीतिक दो दोस्त जो हैं अखिलेश और जयंत, इसी गठबंधन में, INDIA गठबंधन का हिस्सा है। और दोस्तों उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में खास तौर से जो बीएसपी का वोट बैंक है उस पर सभी की निगाहें हैं। हर कोई बीएसपी के वोट बैंक को हथियाने की इस समय कोशिश कर रहा है। अब INDIA गठबंधन में बीएसपी सुप्रीमो नहीं है, mayawati जी नहीं है, तो जाहिर तौर पर INDIA गठबंधन खास तौर से akhilesh yadav chandrashekharazad ravan के जरिए ये कोशिश कर रहे हैं कि बीएसपी का वोट बैंक थोड़ा इधर उधर हो जाए, उन्हें भी थोड़ा लाभ मिल जाए। वैसे akhilesh yadav इस समय पीडीए की बात करते हैं, पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक की बात करते हैं। उन्होंने नारा भी दिया है कि पीडीए एनडीए को हराएगा। वैसे बीएसपी सुप्रीमो ने इसको लेकर ट्वीट भी किया था और कहा था कि akhilesh yadav जो पीडीए की बात करते हैं ये सिर्फ और सिर्फ तुकबंदी है और कुछ नहीं। तो मैंने कहा कि दोस्तों INDIA गठबंधन में समाजवादी पार्टी और आरएलडी शामिल हैं और akhilesh yadav और jayant chaudhary के खास दोस्त हैं chandrashekharazad ravan. अब बीएसपी सुप्रीमो INDIA गठबंधन का हिस्सा नहीं है तो chandrashekharazad ravan की INDIA गठबंधन में एंट्री आसान हो गई है। आसान इसलिए भी हो गई है क्योंकि जयंत और अखिलेश इसी गठबंधन का हिस्सा हैं और वैसे भी तीनों साथ-साथ चुनाव लड़ते रहे हैं, तो जाहिर तौर पर सिर्फ उत्तर प्रदेश में आजाद समाज पार्टी INDIA गठबंधन का हिस्सा हो सकती है। लेकिन दोस्तों यहां पर मैं साफ-साफ स्पष्ट कर दूं, INDIA गठबंधन के किसी भी नेता ने chandrashekharazad ravan से कोई अप्रोच नहीं किया, यहां तक कि नीतीश कुमार ने भी उन्हें नहीं बुलाया।
नीतीश कुमार ने जब 23 जून को पटना में बैठक बुलाई थी, तब भी chandrashekhar azad रावण को नहीं बुलाया, बेंगलुरु में निमंत्रण नहीं दिया गया, इसके अलावा मुंबई में भी उन्हें नहीं बुलाया गया। और अब सिर्फ उत्तर प्रदेश लेवल पर akhilesh yadav और jayant chaudhary के प्रयासों से INDIA गठबंधन यूपी में खास तौर से chandrashekharazad ravan उसका हिस्सा हो सकते हैं। और मैंने कहा दोस्तों कि दलित वोट बैंक पर सबकी निगाहें टिकी हैं, हर कोई इसे हथियाना चाहता है और दलित वोट बैंक की मालकिन है बीएसपी सुप्रीमो। और इसी वोट बैंक को ट्रांसफर या फिर इधर उधर कराने की कोशिश की जा रही chandrashekharazad ravan के जरिए। तो chandrashekharazad ravan INDIA गठबंधन का हिस्सा हो सकते हैं और jayant chaudhary और akhilesh yadav के साथ मिलकर वो चुनाव लड़ सकते हैं। इसको लेकर सवाल पूछा गया chandrashekharazad ravan से, यह सवाल पूछा गया कि विपक्ष के गठबंधन INDIA में शामिल होंगे, तो उन्होंने जवाब क्या दिया, जरा सुनिए आप। उन्होंने कहा वह फिलहाल किसी भी विपक्षी गठबंधन का हिस्सा नहीं है, हालांकि यूपी में वह akhilesh yadav और jayant chaudhary के साथ हैं और लोकसभा चुनाव भी उनके साथ मिलकर लड़ेंगे। और यहां पर उन्होंने स्पष्ट भी कर दिया कि लोकसभा चुनाव में वह और उनके लोग आजाद समाज पार्टी के सिंबल पर लड़ेंगे, चुनाव में अपनी पार्टी को आगे बढ़ाने का काम करेंगे। chandrashekharazad ravan से यह भी पूछा गया क्या आप बसपा के साथ जाएंगे, तो उन्होंने कहा मैं तो जाने के लिए बेताब हूं, लेकिन अगर उन्हें शामिल करना होता तो वो मुझे कब का कर लेते। दोस्तों मैं आपको बताऊं, इस समय आकाश आनंद और chandrashekhar azad में जुबानी जंग जारी है, दोनों के बीच जुबानी जंग चल रहा है। ऐसे में बीएसपी एएसपी का साथ आना मुश्किल लग रहा है। तो आखिर जिस बात का इंतजार था वही हुआ, बीएसपी INDIA गठबंधन का हिस्सा नहीं है तो chandrashekharazad ravan उसका हिस्सा बनेंगे। उत्तर प्रदेश में खास तौर से लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे, अपने सिंबल पर लड़ेंगे। हालांकि 21 जुलाई को जब जंतर मंतर पर प्रदर्शन किया गया था, तब jayant chaudhary ने कहा था कि वो आरएलडी की तरफ से चुनाव लड़ेंगे और आरएलडी उन्हें लोकसभा भेजेगी। तो दोस्तों अब बड़ा सवाल यह है कि क्या दलित वोट बैंक की जो बात हो रही है, क्या दलित वोट बैंक को chandrashekharazad ravan अपने दम पर इधर उधर करा पाएंगे, जैसी उम्मीद akhilesh yadav और jayant chaudhary कर रहे हैं? तो फिलहाल ऐसा नहीं लगता है, क्योंकि हमने विधानसभा चुनाव में देखा एसपी कोई विधायक नहीं जीत पाई, निकाय चुनाव में देखा उतना अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाई, सहारनपुर में खुद हमने देखा कि बसपा उम्मीदवार के खिलाफ akhilesh yadav और chandrashekhar azad रावण प्रचार कर चुके थे, लेकिन वहां पर बसपा का उम्मीदवार जीता। तो दोस्तों, कुल मिलाकर chandrashekhar azad रावण INDIA गठबंधन का हिस्सा हो सकते हैं, क्योंकि उन्हें जाना है लोकसभा। लोकसभा अपनी पार्टी के सिंबल पर लड़ेंगे या फिर आरएलडी के सिंबल पर लड़ेंगे, जैसा कि jayant chaudhary ने दावा किया था, तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन कुल मिलाकर यह पक्का है कि chandrashekhar azad रावण लोकसभा जाने के लिए बेताब हैं। और इस समय मीडिया में दो लोकसभा सीटों की चर्चा हो रही है कि chandrashekhar azad रावण या तो सहारनपुर से चुनाव लड़ेंगे या फिर नगीना सीट से चुनाव लड़ सकते हैं। और वैसे दोस्तों, बसपा भी इस समय काफी मजबूती से चुनाव लड़ रही है, काफी ग्राउंड पर नजर आ रही है और उत्तर प्रदेश में वो भी अन्य छोटे दलों के साथ गठबंधन करेगी। एआईएमआईएम भी उनके साथ आना चाहती है, बसपा के साथ और भी कई छोटे-छोटे दल शामिल होना चाहते हैं। तो बीएसपी सुप्रीमो इस बार अकेले चुनाव लड़ रही हैं और chandrashekhar azad रावण लोकसभा जाने के लिए बेताब हैं, लोकसभा सांसद बनने के लिए बेताब हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में फिलहाल के लिए बस इतना ही। हमारा आपसे सवाल यह है, क्या chandrashekhar azad रावण लोकसभा जा पाएंगे और क्या chandrashekhar azad रावण से जो उम्मीद जयंत और अखिलेश कर रहे हैं वो पूरी कर पाएंगे? क्या वो दलित वोट बैंक को इधर उधर करा पाएंगे, शिफ्ट करा पाएंगे? ये बहुत बड़ा सवाल है। दोस्तों, कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, आप अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। हमें आपकी प्रतिक्रिया का बेसब्री से इंतजार रहेगा। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को जन जन तक पहुंचाइए जिससे बहुजन समाज जागरूक हो। जय भीम, जय भारत, जय संविधान।